हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Market Support में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पर्टिकुलरली अगर आप देखेंगे तो NHPC के बारे में। लेकिन NHPC से जुड़ी हुई पहले इंपॉर्टेंट बात तो ये भी है कि अभी इसके नंबर्स नहीं आए हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको ये तो बताऊंगा ही कि इसके जो है नंबर वो कब आने वाले हैं, ये भी क्लियर हो ही गया, वो तो बताऊंगा। लेकिन साथ में अगर आप देखेंगे तो जिस तरीके की सिचुएशन आपको NHPC या फिर अगर मैं कहूँ तो रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में देखने को मिली है, उसके बारे में भी आज हम जो है चर्चा करेंगे। और मैं बात करूंगा इसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट खबरें जो है निकल कर आ रही हैं उसके बारे में भी, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको सबसे पहले NHPC के फ्रंट पेज पर लेकर चलता हूं, उसके बाद हम बाकी की चीजें जो है देखेंगे। और हाँ, एक बोनस वाली एंड एक डिविडेंड वाली शेयर के बारे में भी चर्चा होगी। तो चलो सबसे पहले आप यहाँ पर देख पा रहे हैं NHPC का फ्रंट पेज है आपके सामने। एक सौ चार रुपये पचपन पैसे में बंद हुआ था, लगभग ढाई परसेंट की यहाँ पर आपको तेजी भी नजर आई थी। तो ये सिचुएशन आपको तेजी की इसमें देखने को मिली थी, ठीक है। लेकिन बात वही है कि अगर आ, आ, बजट को देखते तो बजट तो बहुत अच्छा रहा था, रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के हिसाब से देखे तो बहुत अच्छा बजट देखने को मिला था, लेकिन ये काउंटर तो नहीं चला। ये तो मेन मतलब चीज जो आपको देखने को मिली तो यही तो थी, सब कुछ सही था। बजट में रिन्यूएबल के बारे में बात भी बहुत हुई, रिन्यूएबल के बारे में ऐसी ऐसी चीजें देखने को मिली जिसकी उम्मीदें नहीं भी थी, लेकिन उसके बावजूद भी अगर हमने देखा होता तो जो NHPC में तेजी नहीं हुई, बाकी रिन्यूएबल एनर्जी शेयर्स में तेजी जरूर देखने को मिली। लेकिन अब बात निकल कर आ रही है कुछ और यहाँ पर चेंजेस हैं, कुछ मैनेजमेंट लेवल को चेंज भी किया गया है इस पर्टिकुलर काउंटर में, उसे देखते हैं अभी हम। लेकिन बीते दिनों में हलचल यहाँ पर क्या रहे हैं वो देखो, एक महीने के रिटर्न रहे हैं लगभग तीन चार परसेंट के बस, छह महीने में भी सिर्फ बीस परसेंट, लेकिन एक साल में लगभग लगभग यहाँ पर रिटर्न आपको ठीक देखने को मिले हैं। हाँ, एक साल का हालचाल तो ठीक है, लेकिन जो शुरुआत में पिछली बार बजट के बाद जो तेजी हुई थी वो तेजी इस बार नहीं देखने को मिल पाई, और यही थोड़ी सी समस्या वाली बात देखने को मिली भी है। मैं आपको कुछ और चीजें भी दिखाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पर कुछ खबरें निकल कर आ रही हैं, वो आपको जरूर देखना चाहिए। सबसे पहले तो यही खबर है कि बजट मतलब इसके जो नंबर है वो आने वाले कब है, तो वो आपको सबसे पहले ही पता चल गया। सात तारीख को, सात अगस्त को जो है इसके नंबर्स आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो ये कंफ्यूजन दूर हो गई, लोगों को यही नहीं पता था कि अभी तक इसके नंबर आएंगे कब। तो वैसे मालूम होना चाहिए क्योंकि ना नंबर्स के हिसाब से चीजें बहुत आ, लोग बदलते भी हैं, तो वो आपको मालूम होना चाहिए एटलीस्ट कब आ रहे हैं, तो आप लोगों को ये तो पता चल गया। अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे अगर हम बढ़ें तो देखो सबसे पहले इनके जो डायरेक्टर हैं, ये देखो क्या लिखा है, state run NHPC appoint Sanjay Kumar Singh as director of project. तो यहाँ पर इनके जो डायरेक्टर ऑफ प्रोजेक्ट है वहां पर उस पोस्ट पर जो है संजय कुमार सिंह को अपॉइंट किया गया है। ये भी एक इम्पोर्टेंट बात होती है जब भी आप किसी भी कंपनी के शेयर होल्डर हो। देखो स्विंग ट्रेडिंग वगैरह इंटरडे के लिए तो इतना फर्क नहीं पड़ता इन खबरों का, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म बेसिस पर किसी शेयर को खरीद रहे हो तो आपको जो मैनेजमेंट बेसिस पर जो चीज़ें चेंज होती है उनके बारे में थोड़ा सा अंदाजा रहना चाहिए, मेरे हिसाब से तो रहना चाहिए, ठीक है। लेकिन रिन्यूएबल एनर्जी के लिए या फिर इस सेक्टर के लिए किस तरीके की चीजें हैं वो मैं आपको जरूर एक बार दिखाना चाहूंगा। ये देखो, renewable energy push 151 gigawatt project underway, 76.43 gigawatt to be operational in 3 to 4 years से जोशी। प्रहलाद जोशी का एक बयान जो है यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। ये कौन है? ये रिन्यूएबल एनर्जी मिनिस्टर है, ठीक है। अभी नई बनी सरकार में ये जो है रिन्यूएबल एनर्जी मिनिस्टर हैं और इनकी तरफ से जो बयान निकल कर आया है वो क्या है वो आप यहाँ पर देखो। इन्होंने बेसिकली कहा है कि लगभग एक सौ इक्यावन गीगावाट जो है आ, मतलब इतनी कैपेसिटी के जो प्रोजेक्ट हैं वो अंडरवे हैं ऑलरेडी। लेकिन वहीं अगर हम बात करें कि आने वाले तीन से चार साल में लगभग छिहत्तर गीगावाट के जो है प्रोजेक्ट वो स्टार्ट होते हुए भी देखने को मिलेंगे। तो ओवरऑल इस सेक्टर के लिए जो खबरें हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया बजट में भी इसके रिगार्डिंग काफी सारी बातें तो आपको देखने को मिली ही हैं। एंड अभी भी अगर आप देखोगे तो काफी चीजें ऐसी देखने को मिल रही हैं जो आने वाले दिनों के हिसाब से ये जो सेक्टर है उस पर फोकस करके चल सकता है। ये सेक्टर पूरी तरीके से अगर आप देखोगे तो हाईलाइटेड रहने वाला है, क्योंकि जो सरकार के प्लान भी हैं इस सेक्टर को लेकर वो भी बहुत ज्यादा बड़े हैं। ये तो हमने सबने देखा, वो भी ऑलरेडी काफी बड़े प्लान है इस सेक्टर को लेकर। एंड अभी भी जो नई नई बयान निकल कर आ रहे हैं, नई नई अपडेट जो इस सेक्टर को लेकर आ रही है, वो भी अगर हम देखेंगे तो काफी बढ़िया ही देखने को मिल रही है। अभी उम्मीदें इससे और ज्यादा बढ़ जाती हैं। इस तरीके के जब बयान निकल कर आते हैं सरकार की तरफ से तो और ज्यादा श्योरली यहाँ पर जो है उम्मीदें बढ़ती हुई देखने को मिलती हैं। और वही सिचुएशन अगर देखा जाए तो आपको यहाँ पर देखने को अभी मिल रही है। प्रहलाद जोशी का जो बयान है वो डेफिनेटली काफी ज्यादा अच्छा है। एंड uh, इन्होंने जो बयान दिया है ये कहाँ कर, कहाँ पर दिया है? मरकॉम इंडिया रिन्यूएबल समिट 24, यहाँ पर इन्होंने अपनी स्पीच में इस तरीके की जो है बातें कही हैं। देखो अब बात निकल कर ये आती है कि इस तरीके की चीजें जो है रिपोर्ट वगैरह निकल कर आती रहती हैं, शेयर भी वॉलेटाइल होते हैं, रिपोर्ट्स के आधार पर भी तेजी मंदी होती है बीच बीच में। लेकिन अगर हम रख कर बैठे हैं तो NHPC का फ्यूचर जो है किस तरीके से हम सोच सकते हैं, ये एक इंपॉर्टेंट बात निकल कर आती है। मुझे तो लगता है NHPC एक लॉन्ग टर्म के हिसाब से सही शेयर है, लेकिन रिजल्ट बहुत अच्छे से चीजें समझाएंगे। पिछली बार नतीजे जो हैं इसके कोई बहुत अच्छे तो आए नहीं थे, ये तो हमने सबने देखा। लेकिन अगर इस बार के नंबर भी अच्छे नहीं आए तो फिर इसमें से तो निकल जाना ही बेहतर है। अगर नंबर अच्छे आ गए तो श्योरली इसमें बने रहना अच्छी बात हो सकती है। और बस सेक्टर, मैं आपको यही कह सकता हूँ, सेक्टर के हिसाब से ये स्टॉक अच्छा लगता है। नंबर्स के लिहाज से पिछले कुछ समय में उतना अच्छा परफॉर्म किया नहीं। नंबर अगर अच्छे आ गए तो चीजें बहुत हद तक जो है सुधरती हुई जरूर नजर यहाँ पर आ सकती है, ठीक है।
तो दोस्तों ये बात हो गई NHPC के बारे में। अब मैं आपको बेसिकली नेक्स्ट शेयर के ऊपर लेकर चलता हूँ। दो शेयर, एक पहले चलते हैं बोनस वाला शेयर के ऊपर। और दोस्तों डिविडेंड वाला जो शेयर है वो मतलब सॉरी मैं पहले आपको डिविडेंड वाला बता रहा हूँ, उसके बाद बोनस वाले बताऊंगा, ठीक है। तो पहले डिविडेंड वाला शेयर आपके सामने मैंने रख दिया है एंड इसका नाम है ग्लैंड फार्मा। अगर ग्लैंड फार्मा की बात करी जाए तो रिटर्न देखते हैं, एक साल में छप्पन परसेंट, पाँच साल में दस परसेंट के आसपास, ठीक है। बाकी इसके बारे में बहुत डिटेल में मैं चर्चा अभी नहीं कर पाऊंगा, लेकिन डिविडेंड अगर हम देखें तो आप यहाँ पर देखिए बीस रुपए का पर शेयर का डिविडेंड है। सोलह अगस्त दो हज़ार चौबीस इसकी एक्स डेट आपको जो है देखने को मिल रही है, ठीक है। अब लास्ट में चलते हैं दोस्तों बोनस वाले शेयर के ऊपर एंड इसका नाम है C D S L. C D S L बहुत ही जबरदस्त शेयर है, नो डाउट। एक महीने में चौदह परसेंट के रिटर्न, एक साल में सौ परसेंट के, पाँच साल में यहाँ पर देखें तो ग्यारह सौ साठ परसेंट के रिटर्न है। अब यहाँ अगर हम देखें बोनस तो मैं आपको बता देता हूँ वन इस टू वन का यहाँ पर बोनस अनाउंस हो चुका है, दो जुलाई को अनाउंस हुआ था, लेकिन अभी रिकॉर्ड डेट नहीं आई है, वो आपको जल्दी पता चल जाएगी। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना, जाते जाते बेल आइकन दबाना, जिससे कि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाए। एंड दोस्तों ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन इन्फॉर्मेशन पर्पज है, तो इसे किसी भी तरीके की बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन के तौर पर ना देखें। Thank you.